नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित चौधरी और Success Plus Academy के प्लेटफॉर्म पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम पढ़ रहे थे Modern History of India, यानी कि आधुनिक भारत का इतिहास, और जिस बुक को हम रेफर कर रहे हैं आधुनिक भारत के इतिहास में वो है स्पेक्ट्रम की a brief history of modern India, जो कि लिखी गई है राजीव अहीर जी के द्वारा। तो इसमें हम अब पहुंच चुके हैं people's resistance against British before 1857, यानी कि 1857 की क्रांति से पहले भारत में जो ब्रिटिशर्स के खिलाफ जो विद्रोह हुए उनको हम पढ़ रहे थे। और इसको हम चार भागों में पढ़ रहे हैं। स्पेक्ट्रम में इनको चार भागों में दे रखा है। वो चार भाग हैं सिविल अपराइजिंग, उसके अलावा पीजेंट मूवमेंट यानी कि किसान आंदोलन, उसके बाद ट्राइबल मूवमेंट यानी जनजातीय आंदोलन, और चौथा है मिलिट्री रिवोल्ट्स जो कि मिलिट्री ने किए थे। तो उन चारों को हमें पढ़ना है और उसमें सबसे पहले हमने शुरू की सिविल अपराइजिंग, और सिविल अपराइजिंग का ये दूसरा वीडियो है। और Modern History की बात करें तो ये थर्टी सेकेंड वीडियो है, बत्तीसवां वीडियो है वीडियो है। इन वीडियोज़ को आप प्लेलिस्ट के क्रम से देखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएंगी चीज़ें, और मैं यही कहूँगा कि ऑर्डर से देखिए। और जिस डिस्क्रिप्शन में इसका आपको लिंक दे रखा है, और इस वीडियो की pdf अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया Telegram लिंक ज्वाइन करना है, वहाँ से आपको सब मिल जाएगा। ठीक है, अब इस वीडियो में हमें क्या क्या पढ़ना है। सबसे पहले पढ़ना है revolt of Dhundia at Bednur, जो कि 1799 से 1800 के बीच में हुआ। Resistance of Kerala Varma Pazhassi Raja Pazhassi Raja, ठीक है, ये दो चरणों में हुआ, सतानवे में और 1800 से 1805 के बीच में। सिविल रिबेलियंस एट Awadh 1799 में, uprising at Ganjam and Gumsur 1800 और 1835, ये दो चरणों में हुआ। अपराइजिंग एट इन Palamau और Uprising in Bhiwani, सबके मैप्स की भी बात करेंगे, कौन सी जगह कहाँ पे है इनकी भी बात करेंगे, रिवोल्ट क्यों हुए, Uprisings का क्या परिणाम रहा, सारी चीज़ों को बात देखेंगे, कौन उसका लीडर था, किस तरीके से आंदोलन रहे। चलो देखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं revolt of Dhundia at Bednur. अब बात करते हैं धूंधिया कौन था और Bednur कहाँ है। Bednur पड़ता था इस मैसूर के पास, यहाँ पे Bednur कहीं पड़ता है। और एक मराठा व्यक्ति था, एक मराठा सरदार था बेसिकली, ये एक तरीके से इसका नाम था धूंधिया वाघ, पूरा नाम है धूंधिया वाघ। ये क्या है, बार बार इन्वेड किया, इन्वेजन करने की कोशिश किया करता था मैसूर के किंगडम पे। मैसूर का किंगडम आपको ध्यान ही है कि ये वो मैसूर है टीपू सुल्तान वाला, हैदर अली वाला, जिसके साथ अंग्रेजों ने चार लड़ाइयाँ लड़ी, जिनको कहते हैं एंग्लो मैसूर वॉर, जिसको हम पढ़ चुके हैं। और ये बार बार आपको पता है मराठा इनके साथ इनके कॉन्फ्लिक्ट चलते रहते थे, निजाम के साथ इनके कॉन्फ्लिक्ट चलते रहते थे, त्रावणकोर के साथ चलते रहते थे। लेकिन टीपू एक अच्छा लीडर था, मतलब लीडर मिलिट्री वाइज उसकी अच्छा पावरफुल लीडर था, तो वो एक तरीके से इतना आसानी से उसको कंट्रोल करना आसान, कंटेन करना आसान नहीं था। ब्रिटिशर्स के भी नाक में दम कर दिया था टीपू सुल्तान ने, आपको ध्यान है।
तो टीपू सुल्तान जब पावरफुल था तो धून्डिया वाघ को एक बार कैप्चर कर लिया, इवन कैप्चर करके जेल में डाला और उसको ज़बरदस्ती इस्लाम भी कबूल करवाया, ठीक है, और जेल में डाल दिया। लेकिन समय आता है टीपू सुल्तान का 1799 में, जब चौथा एंग्लो मैसूर वॉर होता है और उस चौथे एंग्लो मैसूर वॉर में टीपू सुल्तान हार जाता है, जिसको बोलते हैं सीज ऑफ श्रीरंगापट्टनम। श्रीरंगापट्टनम क्या है, राजधानी हुआ करती थी ना इस मैसूर किंगडम की। तो ज्यों ही टीपू हारा, टीपू बैटलफील्ड में ही मारा गया था। उसके बाद धून्डिया को इस जेल से रिलीज कर दिया, धून्डिया अब आज़ाद हो गया। तो धून्डिया आज़ाद हो गया तो इसके बाद इसने क्या किया, अब ये चुप नहीं बैठा, अब इसने जो अपने एक तरह से कैंपेन थे वो अंग्रेज़ों के खिलाफ शुरू कर दिए। और अंग्रेज़ों के खिलाफ तो करने ही थे, अंग्रेज़ तो मराठों को भी हरा रहे थे, मैसूर को भी हरा रहे थे, पूरे देश को कंट्रोल कर रहे थे। तो इस व्यक्ति का मानना था कि ये फॉरेन पावर्स हैं और इनके खिलाफ हमें आंदोलन करने चाहिए, इनके खिलाफ हमें रिवोल्ट करने चाहिए, लड़ाई लड़नी चाहिए। और ये लोगों को काफ़ी इन्फ्लुएंस भी करता था, लोगों को भी इनके खिलाफ भड़काता था, समझाता था कि ये फॉरेन रूलर्स हैं, इन्वेडर्स हैं, ये किसी के सगे नहीं है, देखो इन्होंने मैसूर के साथ क्या किया, देखो इन्होंने मराठों के साथ क्या किया। तो ये बातें करता था, लोग इससे काफ़ी प्रभावित थे। तो शुरुआत में ही इसने अपनी आर्मी को ऑर्गेनाइज किया और एंटी British सेंटिमेंट्स को काफ़ी प्रमोट करके एक तरीके से इसने छोटी सी टेरिटरी में खुद को रिबेलियन घोषित कर दिया ब्रिटिशर्स के खिलाफ। अब क्या है, अंग्रेज़ों के साथ एक लड़ाई तो होनी थी और आप जानते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल जब था वो काफ़ी पावरफुल उनकी आर्मी थी, तो उसके सामने धून्डिया वाघ की आर्मी तो नहीं टिक पाएगी, ये तो ऑब्वियस है। तो 1799 के अगस्त महीने में ही, देखो आज़ाद होने के कुछ टाइम बाद ही इन्होंने एक तरीके से एक लड़ाई शुरू कर दी। और शुरुआत बात देखिए, एक मराठा रीजन में जो भी छोटे मोटे इसको जो भी व्यक्ति मिल रहे थे, छोटा कोई प्रिंस मिल गया, कोई अपने इलाके का जमींदार मिल गया, कोई बड़ा जो भी व्यक्ति है जो इन्फ्लुएंस, उसको अपने पक्ष में करना, ठीक है। इवन जो सोल्जर्स जिनको डिस्पोज कर दिया था जिन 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 जगहों पे अंग्रेज़ों ने, उनको अपने पक्ष में करना, ये काम इसने करना शुरू कर दिया था, खुद लीडरशिप ली और फाइट करना शुरू कर दिया। अब 1800 सितंबर आया समय, सितंबर 1800 तक आज आते इसको मार दिया गया, वेलेजली की सेना ने इसको मार दिया। हालांकि धून्डिया मारा गया लेकिन इसका प्रभाव बहुत रहा। ये Bednur वाला जो इलाका है ना साउथ में, इसमें आज भी धून्डिया को लोग मानते हैं क्योंकि इसका इन्फ्लुएंस काफ़ी अच्छा था, ये लोगों तक अपनी बात को कन्वे कर पाता था, ये बात भी समझा पाता था कि ब्रिटिशर्स का जो रूल है हमारे लिए कितना ख़राब है, ठीक है। ये धून्डिया का रिवोल्ट था Bednur में, ठीक। उसके बाद करते हैं बात Resistance of Kerala Varma Pazhassi Raja.
तो ये Kerala वर्मा का जो रूल है ये भी कहाँ है, ये भी यहीं पे है। ये तो है त्रावणकोर, ये है मैसूर। यहाँ पे एक छोटा सा स्टेट हुआ करता था Kerala का, अब तो Kerala काफ़ी बड़ा है। ये कोटया, कोट्टायम, ये कोट्टायम जो इस जगह थी ना, ये आया करती थी इस राजा के अधीन, जिसका नाम था पजहासी राजा। और काफ़ी सारे नाम थे इसके, जैसे आपको आप जानते ही हैं कि टीपू सुल्तान को क्या बोलते हैं, ए, ए, टाइगर ऑफ मैसूर बोलते हैं, आपने ध्यान होगा। वैसे ही इनको बोला जाता था पझासी राजा को लायन ऑफ Kerala, पाछे राजा, है ना। और ये जो है ये भी टीपू सुल्तान और हैदर अली की तरह ही यहाँ पे डिफैक्टो रूलर था। पहले ये काफ़ी पोस्ट से होता हुआ ये प्रधानमंत्री जैसे रहा था और उसके बाद ये खुद रूलर की तरह था। तो ये मालाबार रीजन में इसकी काफ़ी अच्छी रिस्पेक्ट थी, इसका अच्छा डोमिनेंस था, लेकिन बहुत बड़ा इसका अंपायर था नहीं, इसलिए कई बार आप इसके इनके बारे में ज़्यादा नहीं सुनते होंगे, साउथ के लोग जानते होंगे अच्छे से, ठीक। तो क्या था, जब तक मतलब जब तक टीपू सुल्तान का इस इलाके में माहौल था, आप जानते होंगे टीपू सुल्तान को मैं मैप में दिखाता हूँ आपको, ये आपने मैप देख ही लिया, यहाँ पे ये हो गया इनका स्टेट। तो इधर मैसूर था, मैसूर के साथ इनकी एक तरीके से ठीक था, कभी इनके साथ कॉन्फ्लिक्ट चलते रहते थे, लेकिन अंग्रेजों का अभी तक यहाँ तक वो डोमिनेंस था नहीं, क्योंकि बीच में टीपू पड़ जाता था। तो इसीलिए 1790 का जो समय था, तो ब्रिटिशर्स ने इसके साथ एग्रीमेंट किया था पझासी राजा के साथ कि हम आपको एज ए इंडिपेंडेंट स्टेट मानते हैं, कोट्टायम को हम इंडिपेंडेंट स्टेट मानते हैं, ठीक है। लेकिन उसके बाद 1790 से बानवे के बीच में तीसरा एंग्लो मैसूर वॉर हुआ, और तीसरे एंग्लो मैसूर वॉर में एक तरीके से काफ़ी एक आगे पहुंच गए थे ब्रिटिशर्स, और इनका डोमिनेंस इस रीजन में हो गया था। कुछ एरिया को इन्होंने कैप्चर भी कर लिया था मैसूर से, ठीक है। तो यहाँ इसके बाद क्या होता है, ब्रिटिशर्स इस बात को भूल जाते हैं, और ये बात आप पता है, हम पहले से पढ़ते आ रहे हैं, कितनी बार हम बातें कि ब्रिटिशर्स कितने बड़े धोखेबाज थे, कितना छलावा करते थे, जिस बात में वो एग्री करते थे उसमें वो कभी नहीं रुकते थे अपनी बात पे, ठीक है। वैसा ही इन्होंने इनके साथ किया, इस इंडिपेंडेंस को तो भूल गए, बल्कि यहाँ पे पझासी राजा को इन्होंने डिस्पोज कर दिया और इसकी जगह वीरा वर्मा नाम का एक व्यक्ति जो कि पझासी राजा के ही अंकल थे, इनको राजा यहाँ का बना दिया, कोट्टायम का राजा यहाँ पे बना दिया। और यहाँ पे भी कोट्टायम का राजा अगर बनाया है वीरा वर्मा को, तो ऑब्वियसली पपेट ही बनाया है, अपनी मर्जी से वो उससे काम करवाएंगे। तो वीरा वर्मा ने क्या किया, यहाँ पे जो उनको टारगेट मिला था कि इतना आपको टैक्स वसूलना है किसानों से, ये सब चीज़ें इनसे वसूलनी है, तो वो सब चीज़ें इन्होंने करनी शुरू कर दी। तो इससे क्या हुआ कि टैक्स बढ़ा दिया, इतनी रेट बढ़ा दी, तो किसानों के बीच में एक गुस्सा फूट पड़ा, किसानों का आंदोलन यहाँ से शुरू हो जाता है। तो किसानों को लीड किसने किया, फिर पझासी राजा के पास मौका था कि वो इन पीजेंट्स के मूवमेंट को लीड करें, अपनी जो आर्मी और जो भी लोग हैं उनको इकट्ठा करें और कंसोलिडेट करके इनके खिलाफ एक लड़ाई लड़ें।
तो सत्रह सौ तिरानवे से लेके सत्रह सौ सतानवे के बीच तक काफ़ी स्ट्रगल किया, काफ़ी गुरिल्ला वॉरफेयर के थ्रू इन्होंने बार बार अंग्रेजी सेना को चैलेंज किया। उसके बाद फाइनली ब्रिटिशर्स भी हार के मान के मान लिया और उन्होंने कहा कि चलो किसान अगर वो ही नहीं देंगे, अपना टैक्स ही नहीं देंगे, तो हम भी किसको रूल करके, वीर राजा को, वीर वर्मा को बैठा के क्या करेंगे यहाँ पे। तो इन्होंने एक पीस ट्रीटी सी साइन की, एक तरीके से तनाव जो है उसको हटाने के लिए। यहाँ पे फिर से इनको बना दिया राजा, पझासी राजा को बना दिया, वीर वर्मा का चैप्टर यहाँ पे क्लोज हो गया, ठीक है। लेकिन बाद में क्या होता है, सत्रह सौ निन्यानवे में जैसा कि आपको ध्यान है कि एंग्लो मैसूर वॉर में टीपू सुल्तान हार जाता है। तो जो वायनाड का जो इलाका है वो पहले टीपू के कंट्रोल में था सत्रह सौ निन्यानवे तक, लेकिन वायनाड का जो इलाका है उस पर हमेशा Kerala अपना बताता था अधिकार, कहता था ये हमारा इलाका है, टीपू ने हमसे छीन लिया, लेकिन ये एक तरह से हिस्टोरिकली हमारा ही इलाका है। तो इस वायनाड की जो बात है इसके ऊपर एक बार फिर से ब्रिटिशर्स और ये पझासी राजा एक दूसरे के आमने सामने आ गए कि भाई वायनाड तो जीत लिया था एक तरह से ब्रिटिशर्स ने टीपू सुल्तान से, और दूसरी तरफ इसका क्लेम कौन कर रहे थे, पझासी राजा, ठीक है। तो इसके बाद क्या होता है, 1800 से लेके 1805 के बीच में ये कॉन्फ्लिक्ट फिर से गर्मी पकड़ लेता है। और इनके बाद क्या होता है, 1805 के नवंबर महीने आते आते ये जो सिंहम राजा हैं, पझासी राजा का दूसरा नाम सिंहम राजा है ना, जो टाइगर है, ये जो लायन ऑफ Kerala इनको बोला जाता है, ये एक गन फाइट में मारे जाते हैं। और फिर धीरे धीरे करके ये जो Kerala कर्नाटक जो का जो बॉर्डर है वहाँ पे ही मारे जाते हैं। धीरे धीरे ये आंदोलन जो है ख़त्म हो जाता है, ठीक है, इनकी डेथ के साथ ही। फिर बात करते हैं Civil Rebellion in Awadh. अब आप जानते हैं कि Awadh जो है ये सत्रह सौ चौंसठ के बाद जो बक्सर का बैटल हुआ था, बैटल ऑफ बक्सर, उसके बाद से ही ब्रिटिशर्स की डोमिनेंस में था। तो सत्रह सौ निन्यानवे आते आते सत्रह सौ सत्तानवे के सितंबर महीने में वजीर अली खान यहाँ पे रूलर हुआ करता था Awadh का, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे करके आगे समय जब बदला तो आप जानते हैं वजीर अली खान चाहता था कि वो खुद रूल करे, उसके ऊपर किसी तरीके का कोई फॉरेन पावर का डोमिनेंस ना रहे। लेकिन ब्रिटिशर्स तो अपने पपेट के इस तरीके से चलाते थे Awadh के रूलर को, ठीक है। तो Awadh का जो रूलर है वाजिद वजीर अली खान, ये एक तरीके से ब्रिटिशर्स के खिलाफ हो जाता है, इनके रिलेशन थोड़े ख़राब हो जाते हैं आपस में। तो क्या करते हैं, वजीर अली खान को हटा देते हैं, कहते हैं तुम नहीं तो कोई और सही, तुम नहीं तो तुम्हारा चाचा सही, और सच में चाचे को ही बिठा देते हैं, सादत अली खान सेकंड को यहाँ पे रूलर बना देते हैं, नवाब बना देते हैं। ये बात वजीर अली खान को बिल्कुल पसंद नहीं आती है और वजीर अली खान को यहाँ पे पेंशन पे भेज दिया जाता है बनारस में।
लेकिन वज़ीर अली खान पहले से ही इन पे रोष खाया बैठा था और इसी दौरान वज़ीर अली खान जो इतना नाराज़ था, उसको एक British रेजिडेंट, जो बनारस के British रेजिडेंट थे जॉर्ज फ्रेडरिक चेरी, इन्होंने लंच पे बुलाया, इनवाइट किया कि आओ आप बैठते हैं, कुछ बातें करते हैं इस बारे में कि जो हुआ जो ठीक है, मतलब इनके बीच में कुछ बातचीत के लिए इनको बुलाया। इनवाइट इन्होंने किया था जॉर्ज फ्रेडरिक चेरी ने, ऐसा स्पेक्ट्रम में भी लिखा हुआ है। उसके बाद क्या होता है, ये हैं वज़ीर अली खां और ये आप उस समय का Awadh है। ये Awadh आपको दिख रहा है ना, ये Awadh, ये जो इसकी सीमा इधर नेपाल के साथ लगती थी और ये उत्तर प्रदेश का जो इलाका है, बरेली, मुरादाबाद, ये वाला जो इलाका है सारा इनके इस Awadh में आया करता था, ठीक है। अब क्या होता है, वज़ीर अली खान को रेजिडेंट ने बुला लिया, लेकिन वहाँ पे क्या इनके बीच में आर्ग्यूमेंट हुई, क्या बात हुई, और वज़ीर अली खान वैसे ही गुस्से में था, उसने सबसे पहले तो इस जॉर्ज को मार दिया, जो रेजिडेंट था ना जॉर्ज फ्रेडरिक चेरी, इसको मार दिया। इसके साथ के जो लोग थे वहाँ पे उस रेजिडेंट के आवास पे, उन सबको मार दिया इसके लोगों ने। इवन उसके बाद गुस्से में इतना था कि मजिस्ट्रेट के ऑफिस पे भी अटैक कर दिया, मजिस्ट्रेट को भी मारने की कोशिश करी, लेकिन मजिस्ट्रेट कैसे बच गया, वहाँ पे फोर्स पहुँच चुकी थी इंग्लिश आर्मी। अब क्या होता है, इसके बाद इसी को, इस घटना को जो ना, रेजिडेंट को मार दिया, उसके साथ वाले लोगों को मार दिया, मजिस्ट्रेट पे अटैक करना, इसको बोला जाता है मसाकरे ऑफ बनारस, कि मसाकरे है ये बड़ा। ब्रिटिशर्स ऑब्वियसली आपको पता ही है, चार पाँच दस लोगों को भी मार देते थे ना इंडियंस, अगर जो रिबेलियंस, तो उसको ये मसाकरे बोल देते थे, ठीक है, तो वो वाली बात है। तो वज़ीर अली खां जो है, वज़ीर अली खां उसके बाद एक अपनी आर्मी को यहाँ पे लेके जाता है, सामने British आर्मी आती है, जनरल एस्किन जो है वो आर्मी को लीड करते हैं, British आर्मी को, और वज़ीर अली खां की आर्मी को हरा देते हैं। ये ऑब्वियस बात है, जो पहले से चलता आ रहा था वही होता है कि British की जो आर्मी है वो बहुत ही एक तरीके से बहुत ही प्रोफेशनल वे में लड़ाई लड़ती थी, तो British आर्मी बहुत बार इंडियन को, ज़्यादातर जो इंडियन राजा थे उनको हरा देती थी। आप हिस्ट्री से देखते आ रहे हैं, कम आर्मी होती थी तो भी हरा देती थी। तो उसके बाद वज़ीर अली खां को यहाँ से भागना पड़ा और वो भुटवाल होते हुए और सीधा जयपुर के राजा के पास पहुँचा असाइलम के लिए कि हमें बचा लो भाई, हमें शरण दे दो। तो जयपुर के राजा ने शरण दे दी। उस समय आर्थर वेलेजली जो है वो लिखते हैं राजा और जयपुर को कि आप वज़ीर अली को छोड़ यहाँ से भेजिए क्योंकि ये हमारा दोषी है, है ना। जैसे हम बार बार रिक्वेस्ट करते हैं ना कि विजय माल्या को भेज दो, मेहुल चौकसी को भेज दो, है ना, उसी तरीके से इन्होंने कहा कि हमारे लोगों को मार के आया है, हमारे साथ इसने धोखा किया है, तो आप इसको छोड़ो। तो राजा ने क्या कहा कि भाई देखो, हमने दे रखा है इसको पॉलिटिकल असाइलम, आपका गुनहगार है तो हम इसको छोड़ तो देंगे, लेकिन हमारी दो शर्तें हैं। एक तो आप इसको फांसी नहीं दोगे, सूली पे नहीं लटकाओगे जाते ही कि ऐसे ही कि मार दिया जाते ही। एक ऐसे नहीं कि ऐसे हार्ड इसको सज़ा दे दी, जेल में डाल दिया और इसके साथ बहुत ही बुरा व्यवहार कर रहे हो, ऐसा ना करो। आप इसको जो पनिशमेंट देंगे वो इस तरीके का नहीं होना चाहिए कि मार ही दिया और इस तरीके से डिस्पोज कर दिया।
तो वेलेजली ने इस शर्त को मान लिया और उसके बाद दिसंबर 1799 को जो है वजीर अली खां है उसको सरेंडर करना पड़ा, राजा ने भेज दिया जयपुर के राजा ने। और विलियम पोर्ट विलियम जो था, फोर्ट विलियम जो था ब्रिटिशर्स का मेन किला कलकत्ता वाला, वहाँ पे वजीर अली खां को रखा गया बाद में, ठीक है। तो ये चीज़ रही, इस तरीके से ये Awadh का जो रिबेलियन है ये ख़त्म हुआ। फिर है uprising in Ganjam and Gumsur. Ganjam और गुमसुर कहाँ पे हैं ये हम मैप में बात कर लेते हैं। ये है गंजम डिस्ट्रिक्ट, उड़ीसा में है। इस पूरे मैप को ध्यान से देखिए, ये वाला जो इलाका है ना 1 2 3 4 5 ये सब, ये वाला रीजन जो था ना इसको बोलते थे नॉर्दर्न सिरकार। हमने पिछले वीडियो में भी पढ़ा था। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए पिछले वीडियो में किस राजा के रिवोल्ट के बारे में मैंने नॉर्दर्न सिरकार में बताया था, वो भी यहीं पे एक जगह थी, बताइएगा आपको अगर ध्यान है तो। ठीक है, विशाखापट्टनम के पास की वो जगह है। तो यहाँ पे क्या था, ये उड़ीसा में पड़ता है आज के टाइम, और ये उड़ीसा का कुछ हिस्सा और आंध्र प्रदेश का कुछ हिस्सा नॉर्दर्न सरकार बोला जाता था इसको। इसमें ब्रिटिशर्स की डोमिनेंस धीरे धीरे करके इन्होंने इस इलाके में डोमिनेट कर दिया, क्योंकि यहाँ पे फ्रांस फ्रांस की डोमिनेंस हुआ करती थी इस इलाके में, पौंडीचेरी में और इन जगहों में। एक इलाका था मद्रास प्रेसिडेंसी का, वहाँ पे इनकी डोमिनेंस हुआ करती थी ब्रिटिशर्स की, मद्रास प्रेसिडेंसी थी वहाँ पे। बाकी इसमें क्योंकि ये काउंटर करना चाहते थे इधर मैसूर को भी और इधर फ्रांस को भी, मेन इनका मुद्दा था फ्रांस को किसी भी तरीके से भारत से खदेड़ देना। तो ये कभी कभी राजाओं के साथ कोई ट्रीटी साइन करते थे, उनको बाद में उन ट्रीटी पे तो रहते नहीं थे, लेकिन उनको अपने पक्ष में करके अंग्रेज ब्रिटिशर्स के खिलाफ, फ्रांस के खिलाफ कर देते कैसे भी। ब्रिटिशर्स कुछ भी मानिए स्ट्रेटेजिकली चालाक तो बहुत थे, और वो इस चीज़ का उन्होंने काफ़ी फ़ायदा उठाया है, भारतीय राजाओं को काफ़ी छल किया है, उनके साथ उनको धोखा दिया है। तो नॉर्दर्न सरकार का जो इलाका है गंजम वाला, ये रीजन हुआ करता था British की जो टेरिटरी है जहाँ तक उन्होंने कब्जा कर लिया था उसके साथ। तो स्त्रीकारा भंज नाम का एक जमींदार हुआ करता था गुम्मूर में, जो कि गंजम डिस्ट्रिक्ट में है आज के समय। उसने कहा कि मैं British की अथॉरिटी को मानता नहीं हूँ भाई, कौन है ये लोग, हम तो इसको इनको कभी टैक्स देते नहीं थे, हम इनको आज भी नहीं देंगे, हमारे राजा को देते थे हम दे देंगे, लेकिन इसको नहीं देंगे। तो इसने सत्रह सौ तिरानवे में सतानवे में कह दिया कि हम नहीं देंगे किसी तरीके का कोई यहाँ पे रेवेन्यू। 1800 में उसने ओपनली रिबेल घोषित कर दिया खुद को, और पब्लिक अथॉरिटीज़ में किसी भी तरीके से ब्रिटिशर्स की बात को मानना मना कर दिया। स्त्रीकारा जो है इसने जलानी देव जो है विजय विजयनगर के जो उस समय के रूलर थे, जो वो लोग थे, उनके साथ इन्होंने वो किया। जगन्नाथ देव जो थे प्रतापगिरी के, इनके साथ एक तरीके से वो ट्रीटी सा संगठन सा बनाया कि हम सब मिलके ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ेंगे। ऐसा तो है नहीं कि अकेला श्रीकारा भंज लड़ाई कर लेंगे, ऐसा भी नहीं हो सकता था। तो इन्होंने अपने एक तरीके से रिलेशन बनाए, डिप्लोमेसी स्टेब्लिश की दूसरों के साथ। और फिर धीरे धीरे इन्होंने कुछ रिवोल्ट किए, कुछ एक तरीके से जो गुरिल्ला वॉरफेयर्स में ब्रिटिशर्स की आर्मी को यहाँ पे पुश बैक भी किया। लेकिन बाद में ब्रिटिशर्स ने इसमें ज़्यादा वो मगजमारी ना करके, रिवोल्ट को शुरू में दबाने की ना कोशिश करके उन्होंने कहा कि एक पीस एग्रीमेंट साइन कर लेते हैं श्रीकारा और भंज और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में कि आप हमें इतना इतना दे दो, आपको भी कुछ फ़ायदा हो जाए, हमें भी फ़ायदा हो जाए। एक तरीके से इस मामले को इन्होंने निपटाने की कोशिश की। लेकिन बाद में श्रीकारा भट्ट जो है, भंज जो है, ये तो मान गया, लेकिन बाद में 1807-8 में इसका बेटा जो है धनंजय भंज, इसने अपने पिता को हटाया यहाँ से स्टेज से और कहा कि आप हटो और अब मैं यहाँ पे वो रहूँगा, जमींदार का काम मैं करूँगा। तो अपने पिता को इसने ज़बरदस्ती हटाया था। उसके बाद क्या है, धनंजय भंज जो है ये रिबेलियस हो जाता है ब्रिटिशर्स के खिलाफ, कह रहा है कि जो पापा, इसके पापा के साथ जो एग्रीमेंट हुआ वो अब इसने डिसमिस कर दिया, वो पीस एग्रीमेंट इसने फेंक दिया और कहा कि इसको फेंको, जैसे ब्रिटिशर्स करते थे ना किसी एग्रीमेंट में वो वादा खिलाफत कर देते, वो इसने किया। और जून 1815 में इसने क्या किया, पहले रिबेल कर दिया था, जून 1815 आते आते इसको सरेंडर करना पड़ा क्योंकि British आर्मी ने इसको कैप्चर कर लिया था। श्रीकारा जो भंज थे इसको फिर से जमींदार बनाया गया। 1819 से लेके 30 के बीच में जमींदार फिर से रहा, लेकिन बाद में इसकी भी एज हो गई थी और इसने लोग भी इसके समर्थन में इतने नहीं थे क्योंकि वो पसंद करते थे धनंजय भंज को। तो इसको इसने कहा कि मैं रिटायर होता हूँ और इसकी जगह धनंजय जो इसका बेटा है वो अब यहाँ पे जमींदारी को संभालेगा, वो यहाँ पे फ्यूडल लॉर्ड रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ इन्होंने कही और जो ही धनंजय बना तो वही चीज़ फिर से शुरू हुई क्योंकि ब्रिटिशर्स के कुछ उनके मोटिव थे, वो धनंजय को अपने हिसाब से चलाना चाहते थे और उससे अपनी मन मर्जी का टैक्स वसूलवाना चाहते थे, जो कि वो पे नहीं कर पाया। जितना रिवेन्यू उससे मांगा गया उतना उसने पे नहीं किया। उसके बाद ब्रिटिशर्स और इनके बीच में फिर से एक गर्मा गर्मी इकट्ठ हुई और उसके बाद इसने फिर से रिबेल कर दिया, फिर से एक तरीके से तनाव यहाँ की स्थिति हो गई। तो फिर से ब्रिटिशर्स ने अपनी आर्मी भेजी और नवंबर 1835 में इन इसने ब्रिटिशर्स ने गुमोर और कोलाइंडा को कोलोइडा को कैप्चर कर लिया, ऑक्यूपाई कर लिया फिर से। तो दो बार चला है, दो फेज में हुआ है ये। पहले एक बार किया 1800 के आसपास, फिर 1835 के आसपास ये फिर से रिबेलियस हो गया था धनंजय भंज। फिर ये आंदोलन को धीरे धीरे करके दबाने की कोशिश की, लेकिन धनंजय भंज और इनके जो फॉलोअर्स थे उन्होंने बार बार अथॉरिटी को चैलेंज किया और किसानों ने यहाँ पे रेवेन्यू देने से मना कर दिया। तो अथॉरिटी तो काफ़ी उसको रिड्यूस कर दिया ईस्ट इंडिया कंपनी को, लेकिन दिसंबर 1835 आते आते धनंजय मारा गया एक लड़ाई के अंदर ब्रिटिशर्स के साथ, ठीक है। और उसके बाद जो एक व्यक्ति थे रशल, कैप्टन रशल, इसको अपॉइंट किया गया यहाँ पे कि आप इस आंदोलन को किसी भी तरीके से, किसी भी ब्रूटैलिटी से दबाओ, इसको ख़त्म करो। ये बहुत बार हो गया है, पहले भी हो गया, अभी भी हो गया। तो 1837 आते आते जो भी रिबेलियन बचे थे धनंजय भट्ट भंज के समर्थक, वो धीरे धीरे उनको दबा दिया गया, किसी को मार दिया, किसी को जेल में डाल दिया और कुछ अपने आप शांत हो गए। तो इस तरीके से गुमूर और गंजम का ये जो अपराइजिंग है ये ख़त्म हुई।
अब बात करते हैं Uprising in Palamau. Palamau कहाँ पे है? आज के समय झारखंड डिस्ट्रिक्ट में पड़, झारखंड स्टेट में पड़ता है Palamau डिस्ट्रिक्ट, ये रहा। कुछ हिस्सा पहले इसका छत्तीसगढ़ के साथ भी लगता था उस समय। तो इस Palamau में ये आंदोलन हुआ था, वहाँ पे अपराइजिंग थी। और क्यों हुई थी? चूड़ामन राय इस समय यहाँ के रूलर हुआ करते थे, जिसको अथॉरिटी दे रखी थी ब्रिटिशर्स ने। ब्रिटिशर्स की बैकिंग पे था, तो वो ब्रिटिशर्स का एक तरीके से चमचा ही था। और ये काफ़ी इनफेमस था, लोग इसको पसंद करते नहीं थे। जो भी फ्यूडल लॉर्ड्स थे, लैंड लॉर्ड्स थे, वो इसको पसंद नहीं करते थे, किसान इसको पसंद नहीं करते थे, क्योंकि इतना ज़्यादा टैक्स वसूली करता था, ज़्यादा शोषण करता था। लोगों ने इसके खिलाफ कर दिया रिवोल्ट फाइनली 1800 आते आते। और इस रिवोल्ट को लीड किया भुक्खन सिंह ने। एक व्यक्ति था भुक्खन सिंह, इसको कहा जाता है चेरो चीफ, और इसीलिए इस आंदोलन को चेरो आंदोलन भी कहा जाता है, चेरो अपराइजिंग भी किसी कई कई बार कहा जाता है। इसने आंदोलन यहाँ पे शुरू किया और इस आंदोलन को दबाने के लिए कर्नल जॉन्स को भेजा गया और कर्नल जॉन्स ने दो साल स्ट्रगल किया इन रिबेलियंस के साथ, तब जाके 1802 आते आते इस आंदोलन को दबाया गया, जब भुक्खन सिंह मारा गया आंदोलन में। और उसके बाद जब भुक्खन सिंह मारा गया तो धीरे धीरे करके जो इसके जो बाकी लोग थे वो भी शांत हो गए और ये Palamau का जो रीजन है यहाँ पे ये आंदोलन को दबा दिया। तो ये Palamau है, मैप में आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं लास्ट हमारी uprising in Bhiwani. Uprising in Bhiwani जो है, Bhiwani कहाँ पे है आप बताओ? हरियाणा में डिस्ट्रिक्ट है Bhiwani. मैं आपको मैप में दिखाता हूँ। हाँ, ये मैप यहीं पे है। कहाँ पे है Bhiwani? ये रहा हिसार के पास, ठीक है। तो Bhiwani जो है इधर राजस्थान पड़ता है, राजस्थान के पास ही पड़ता है Bhiwani. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट छोटा सा आंदोलन था, वैसे तो ज़्यादा इसमें हुआ हुआ नहीं। देखो वैसे पोलीगार रिवोल्ट जो है ना 1775 से 1805 के बीच में वो दे रखा है। इसके बाद पहले वाले जो रिवोल्ट है ना उसके बाद Palamau, तभी मैं सोचूं मैंने मिस कर दिया, लेकिन वो इसलिए मिस कर दिया क्योंकि वो काफ़ी बड़ा आंदोलन है, उसको हम शुरू से देखेंगे। वीडियो के एंड में अगर चला जाएगा ना तो आप अब तक बोर हो जाते हो कई बार, कितना लंबा आंदोलन नहीं। उसको पोलीगार को अगले वीडियो की शुरुआत में पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट है वो काफ़ी, सबसे इंपॉर्टेंट आंदोलन है इनमें से। तो 1809 के आसपास जो हरियाणा के जाट कम्युनिटी है उन्होंने Bhiwani का जो फोर्ट है उसके अंदर वो चले गए और वहाँ पे अंदर जाके उन्होंने British अथॉरिटी को कहा कि अब हम हैं रिबेलियन, हम आपकी अथॉरिटी को बिल्कुल नहीं मानेंगे। और अंदर जाके वो पहले से ही रह गए थे कि ब्रिटिशर्स को किला फतेह करना इतना आसान काम था नहीं। बहुत ये जो फोर्टिफिकेशन है इसको तोड़ने में इसको काफ़ी सारे आर्म्स लगे, काफ़ी सारे ब्रिगेड्स लगे और पावरफुल बैटरिंग रैम्स लगे, तब जाके ये आंदोलन है सप्रेस हो पाया। ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, Bhiwani का आंदोलन 1809 में हुआ था, बस ये ध्यान रखना है। यहाँ के जाट कम्युनिटी ने किया था, ब्रिटिशर्स ने इसको एक डेढ़ साल के अंदर अंदर इसको निपटा दिया पूरी तरीके से। तो ये है, I hope आपको ये Civil Uprisings ये समझ में आई होंगी। किसी तरह का कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो की pdf डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram का लिंक दे रखा है, चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं वहाँ पे, ठीक है। और अगर आने वाले वीडियोज़ को देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। So thank you so much for watching this video, see you in next class.